आजकल के बच्चे चाउमीन खाना ज़्यादा पसंद करते हैं तो आपको भी पसंद है तो आज का वीडियो आपके लिए है। नमस्कार, मेरा नाम सीता कुमावत और मेरे चैनल Sitas Cooking में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम हक्का नूडल्स बनाएंगे। ये सुन के आपको हक्का बक्का नहीं रहना है, चाउमीन बना के एंजॉय करना है। चाउमीन बनाने के लिए लिया है मैंने ये पैकेट, इसको सबसे पहले काट लेंगे। अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो बड़ा पैकेट ले सकते हो, अगर आपकी फैमिली छोटी है तो छोटा पैकेट ले सकते हो। अपनी ज़रूरत के अनुसार आप बनाना चाहते हो उसी हिसाब से आप छोटा बड़ा पैकेट ले सकते हो। मैंने पैकेट को काट लिया है, अभी नूडल्स को निकाल लेंगे। अभी कढ़ाई में थोड़ा पानी डालेंगे। मैं एक लीटर पानी डाल रही हूँ, बड़ा वाला पैकेट है, आप कम ज़्यादा भी बना सकते हो। एक चम्मच तेल की डाल देंगे और पानी हल्का गर्म होने के बाद में ये नूडल्स डाल देंगे इसमें और अच्छे से चार से पाँच मिनट तक इसको पकाएंगे। इसमें ही साथ में आधा छोटी चम्मच नमक की डाल देंगे ताकि इसमें फीकापन नहीं रहे और टेस्टी नूडल्स बन के तैयार हो। आप चाहो तो इसको तोड़ भी सकते हो बीच में से, लेकिन बीच में से तोड़ देते तो नूडल्स दिखने में अच्छा नहीं दिखते हैं। चम्मच से ही ऐसा हल्का हल्का दबा देंगे तो यह अलग अलग हो जाएगा। और गैस के मीडियम फ्लेम पे इसको चार से पाँच मिनट तक कुक कर लेंगे। ज़्यादा पूरा कुक नहीं करना है इसको, अस्सी परसेंट तक इसको कुक करना है। बाद में इसको दो मिनट के लिए मसाले में भी कुक करना है, इसके लिए अस्सी परसेंट कुक करना है। ये देख सकते हो नूडल्स अच्छे से उबल गए हैं। कढ़ाई को नीचे ले लेंगे और अभी एक छन्नी में इसको निकाल लेंगे ताकि ये ओवर कुक नहीं हो। और ऊपर से थोड़ा पानी डाल देंगे ताकि इसकी कुकिंग यहाँ पे रुक जाए और एकदम हमारे अच्छे नूडल्स बन के तैयार होंगे। अभी ये छन्नी को पूरा पकड़ के इसे झटका लेंगे और पूरा पानी निकाल देंगे, बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए इसमें। अभी जो कढ़ाई में इसको बॉईल किया था उसी कढ़ाई के ऊपर ये छन्नी को रख देंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो नीचे निकल जाएगा। और इसी में अभी दो चम्मच तेल के डाल देंगे ताकि ये नूडल्स चिपके नहीं आपस में, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वैसे तो तेल डाल के उबाल लिया था, लेकिन एक चम्मच दो चम्मच और डालेंगे तो ये बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं और एकदम खिले खिले हमारे चाउमीन बन के तैयार होंगे। अभी सब्जियां कट कर लेंगे। सब्जियों में मैंने लिया है शिमला मिर्ची, गाजर, प्याज। अपनी पसंद से कोई भी सब्जी अपने पास में हो वो आप सब्जी ले सकते हो। गाजर का छिलका निकाल लेंगे और अपनी पसंद से छोटी बड़ी साइज़ में, पतली मोटी साइज़ में आप काट सकते हो। इसके दो तीन टुकड़े कर लेंगे और बीच में से कट करके बारीक बारीक लंबे पीसेस में काट लेंगे गाजर को। बहुत ही अच्छे नूडल्स बनने वाले हैं। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दूं कि आज की मेरी चाउमीन बनाने का तरीका कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करिए। और आपने पहले से चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है तो आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। फैमिली फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करें ताकि वो भी बनाना सीखे और बना के एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है।
आपका एक लाइक, शेयर, कमेंट से हमारा हौसला बढ़ता है और हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम आपके लिए भी और नई नई रेसिपी बना के लेके आए। और फ्रेंड्स, तीन चार दिन से मेरे चैनल पे लॉन्ग वीडियो नहीं आ रहा था। इसका रीज़न ये था कि श्याम बाबा का बड़ा प्रोग्राम था, उसमें हम इंजॉय कर रहे थे, इसके लिए मैंने लॉन्ग वीडियो डालने का टाइम ही नहीं मिला। उसका मैंने लाइव वीडियो बताया है मेरे चैनल पे, आप वो भी जाके ज़रूर देखना। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें। ये देख सकते हो सब्जियाँ मैंने कट कर ली है, प्याज कट कर लिया है, गाजर को कट कर लिया है। अभी इसी तरीके से शिमला मिर्ची को भी कट कर लेंगे। अपनी पसंद से आपको जो सब्जियाँ पसंद हो वो सब्जियाँ आप कट करके डाल सकते हो चाउमीन में, बहुत ही अच्छी लगती है। अभी मीडियम साइज़ का टमाटर भी काट लेंगे लंबे साइज़ में। आप सब्जियों को बारीक कट करना चाहते हो तो थोड़ा इसको बारीक भी कट कर सकते हो, लेकिन मैंने लंबे साइज़ में कट किया है, बहुत अच्छा लगता है। ये देख सकते हो टमाटर भी हमारा कट के तैयार हो गया है। अभी चार पांच लहसुन की कलियां भी बारीक बारीक कट कर लेंगे। अगर आपके पास में कलियां लहसुन की बड़ी है तो दो तीन कलियां कट कर सकते हो। अभी एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया मैंने, इसको भी बारीक बारीक काट लेंगे। ये देख सकते हो अदरक लहसुन भी कट के तैयार हो गया है। अभी पत्ता गोभी काट लेंगे, यानी बंद गोभी काट लेंगे। बंद गोभी के बिना तो चाउमीन बनता ही नहीं है, बंद गोभी से ही इसमें चार चांद लगते हैं और टेस्ट बढ़ता है। इसको भी बारीक बारीक काट लेंगे। पत्ता गोभी जितनी बारीक होगी उतनी ही टेस्टी हमारी चाउमीन बन के तैयार होगी। गोभी भी हमारी कट के तैयार हो गई है। इसी तरीके से मैंने सारी सब्जियों को कट कर कर तैयार कर लिया है। सब्जियां हमारी कट के तैयार हो गई है। अभी एक बड़ी साइज़ की कढ़ाई ले लेंगे और उसमें चाउमीन बनाएंगे। दो बड़ी चम्मच इसमें तेल की डाल देंगे और तेल अच्छा गर्म हो जाए उसके बाद में इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा चटकने के बाद में जो लहसुन और अदरक कट के, के लिया था वो डाल देंगे। हल्का भुनने के बाद में डाल देंगे इसमें लंबे कटे हुए प्याज। कड़ी पत्ता अगर पसंद हो तो डाल सकते हो। हल्का भून लेंगे और अभी डाल देंगे पत्ता गोभी और अभी डाल देंगे गाजर। लंबे साइज में गाजर को कट करके लिए है वो डाल देंगे। हल्का दस से पंद्रह सेकंड के लिए भून लेंगे। अभी डाल देंगे लंबे कटे हुए टमाटर और साथ में ही डाल देंगे शिमला मिर्ची। और हाई गैस पे इसको दस से पंद्रह सेकंड के लिए हल्का भून लेंगे ताकि हल्की सी सब्जियां नरम हो जाए। ये देख सकते हो दस से पंद्रह सेकंड हो गया है, हल्की नरम हो गई है सब्जी। सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं है, हल्की क्रंची क्रंची रहती है तो नूडल्स में खाने में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये देख सकते हो। अभी हक्का नूडल्स मसाला डाल देंगे दो चम्मच, डार्क सोया सॉस डाल देंगे, दो चम्मच टोमेटो सॉस डाल देंगे। एक चम्मच विनेगर डाल देंगे। अगर आपको ज़्यादा तीखा चाहिए तो ग्रीन चिल्ली सॉस डाल सकते हो, या तो फिर थोड़ी सी काली मिर्ची का पाउडर डाल सकते हो, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपको पसंद हो तो काली मिर्ची का पाउडर डाल सकते हो। मैंने नहीं डाला है क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो ज़्यादा तीखा नहीं बना रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस के हाई फ्लेम पे इसको दो मिनट तक कुक कर लेंगे ताकि सॉस और मसाला अच्छे से पक जाए और एकदम सब्जी में मिक्स हो जाए। अभी मैंने नमक नहीं डाला है, इसमें स्वाद के अनुसार अभी नमक डाल देंगे। नमक यहाँ पे आपको ध्यान दे के डालना है क्योंकि हमने उबाला था नूडल्स को, तभी भी नमक डाला था और सॉस में भी नमक रहता है और मसाले में भी नमक रहता है। इसके लिए टेस्ट के अनुसार नमक डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा नूडल्स का मसाला बन के तैयार हो गया है। इस तरीके से मसाला बना के आप चाउमीन बनाओगे तो बहुत ही अच्छा टेस्टी हमारा चाउमीन बन के तैयार होगा और आपकी फैमिली में नूडल्स आपको सबको पसंद आएगा और बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है और आपको पता ही नहीं चलेगा कि हमने ये घर पे बनाया है कि बाहर से होटल रेस्टोरेंट से लेके आए हैं। बहुत ही अच्छी टेस्टीदार हमारे चाउमीन बन के तैयार होगा। ये देख सकते हो, अभी उबले हुए नूडल्स डाल देंगे मसाले में और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्के हल्के चम्मच चलाते हुए मिक्स करना है ताकि नूडल्स बीच में से टूटे नहीं। नूडल्स अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके बाद में इसको एक मिनट तक हाई गैस पे कुक करना है। गैस के हाई फ्लेम पे इसको कुक करेंगे एक मिनट तक तो मसाला और नूडल्स अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और एकदम टेस्टीदार हमारा नूडल्स बन के तैयार हो गया है। ये देख सकते हो, एक मिनट मैंने पका लिया है और बहुत ही टेस्टीदार नूडल्स बन के तैयार है। अलग प्लेट में निकाल के सर्व कर लेंगे और इसके ऊपर हरा धनिया की पत्तियाँ और हरे प्याज के पत्ते से गार्निश कर लेंगे। ये हक्का नूडल्स बन के तैयार है। आप भी बनाइए और इंजॉय करिए। हक्का नूडल्स देख के हक्का बक्का ना रहे, बनाइए और इंजॉय करिए। आज का मेरा तरीका अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फैमिली फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ में ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और आपके लिए मैं कौन सी रेसिपी बनाऊं कमेंट करके ज़रूर बताना, वही रेसिपी लाने की पूरी कोशिश करूंगी। मिलते हैं ऐसे ही नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टाटा, बाय बाय।